इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री सुरेंद्र कुमार मोदी, श्रीमती सुधा मोदी, पुत्र एवं पुत्रवधू श्री सुदीप कुमार मोदी, श्रीमती हेमा मोदी, भाई एवं भाभी श्री राकेश कुमार मोदी, श्रीमती कीर्ति मोदी, श्री सतीश कुमार मोदी, श्रीमती सरिता मोदी, भतीजा एवं भतीजी प्रियंक मोदी, सची मोदी, सम्यक मोदी, श्रेया अनिका, अव्यय, अव्यान मोदी एवं समस्त मोदी परिवार, Katni, Madhya Pradesh. Firm Surendra stationery mart, Katni, Madhya Pradesh. Modi enterprises, Katni, Madhya Pradesh.
कल्याण आलोचना में अगले क्रम की गाथा में गाथा नंबर बारह मिलान करें। महुमज्ज मंस जुआ पब हाँ,
महु मज्ज मंस जुआ।
पब दिवस नाई सत्य भे आई
पविधि बसनाई।
सत्य भे आई नीमो न कयम च तेशिम
नियमो न कयं च तेषि।
मिच्छा मे दुक्कडम हुज्ज।
चामे दुक्कडं हुज्य।
महुमज्ज मंस जुआ पवदी वसनाई सत्य भे आई नीमो न कयम च तेशिम मिच्छा मे दुक्कडम हुज्ज। मधु मांस मद्य द्यूत प्रभृतीनि व्यसनानि सप्तभेदानि नियमो न कृतः तेषां मिथ्या में दुष्कृतम भवतु। क्या बात कही, बहुत अच्छी बात कही। देखो एक एक शब्द का अर्थ समझो। मज्ज महु, मज्ज महु, मद्य मधु, मद्य और मधु, मद्य यानी शराब, मधु यानी शहद, शराब और शहद। क्या मद्य का अर्थ क्या? मादक पदार्थ, शराब नशीला पदार्थ, मधु शहद मधुमक्खियों का उच्छिष्ट। मंस जुआ पभदी, मांस जुआ आदि, जुआ भी जुड़ गया, मांस भी जुड़ गया। बस नाई व्यसनों के सत्य भेयाई सात भेद हैं। बसनाई सत्य भेयाई व्यसनों के सात भेद हैं। ते सिम उनका नीमो न कयम च नियम यदि मैंने नहीं किया तो, इन सात व्यसनों का अगर हमने नियम नहीं किया, नियम नहीं किया का मतलब अगर हमने इनका त्याग नहीं किया, सात व्यसनों का अगर हमने त्याग नहीं किया तो मैं दुक्कडम मिच्छा हुज्जो, मेरे दुष्कृत पाप मिथ्या होवे। मेरे दुष्कृत दुष्कृत यानी पाप मिथ्या होवे। सप्त व्यसनों के त्याग की प्रेरणा इसमें दी जा रही है। किसकी प्रेरणा दी जा रही है? सप्त व्यसनों के। व्यसन किसे कहते हैं? जो जीव को बार बार परेशान करते हैं। क्या? जो जीव को बार बार परेशान करते हैं, हाँ, बार बार कष्ट की ओर प्रेरित करते हैं, वो व्यसन कहलाते हैं। व्यसन की परिभाषा। अथवा जो पुरुष को कल्याण मार्ग से भ्रष्ट करते हैं। नियम करना पड़ता है। आप खाओ या मत खाओ, आप पियो या मत पियो, अगर आपने त्याग नहीं किया तो बिना खाए पिए भी आपको पाप का आश्रय हो रहा है। देखो कितनी बात, बड़ी बात है। आपने त्याग नहीं किया तो आपको पाप का आश्रय। नहीं, हमने तो खाया ही नहीं, हम तो पीते ही नहीं। पीते नहीं तो त्याग कहाँ है? त्याग का नियम कहाँ लिया तुमने? त्याग का बड़ा फर्क होता है ना, उपयोग करो या ना करो, अगर तुमने संकल्प पूर्वक त्याग नहीं किया तो आपका रास्ता खुला रहता है। अभी जरूरत नहीं है, कोई बात नहीं, जब जरूरत पड़ेगी, हमारा त्याग थोड़ी है, हमारा त्याग थोड़ी है। और उसी के पाबंदी के लिए नियम ले लो। बैंक में पैसा रख दिया, एफडी की नहीं, अब वो बैंक वाला ऐसे ही रखेगा, भैया कभी भी आ सकता, कल भी आ सकता, परसों भी आ सकता, जब आएगा तब वापस करना पड़ेगा।
लगेगा।
वो उसका उपयोग नहीं करेगा, उपयोग नहीं करेगा तो ब्याज कितना देगा? सामान्य से देगा,
नहीं देगा, लगेगा।
समझ लो। हाँ, और बल्कि उल्टा और लगेगा तुमको, तुमने रखा है और एफडी नहीं की है तो दो, या फिर सामान्य से ब्याज मिलेगा तुमको, क्योंकि फिक्स नहीं किया, फिक्स नहीं किया तो सामान्य सामान्य ब्याज मिलेगा। और आपने एफडी कर दी, एक साल नहीं लेंगे, दो साल नहीं लेंगे, तीन साल नहीं लेंगे, वो उठा करके पैसे ट्रांसफर कर देगा, किसी काम में लगा देगा, फिर तुमको ब्याज देगा। तो अगर तुमने एफडी कर दी तो तुमको ब्याज ज्यादा मिल रहा, मिलेगा, और एफडी नहीं की तो सामान्य ब्याज मिलेगा। ऐसे ही अगर आपने अभक्ष्य वस्तु का उपयोग नहीं किया तो सामान्य से पुण्य लगेगा।
क्योंकि आपने उपयोग नहीं किया। और अगर उपयोग न करते हुए आपने त्याग का संकल्प ले लिया तो फिर क्या है? हाँ, अभी तो नहीं कर रहे हैं, आगे भी इसका उपयोग नहीं करेंगे। क्या? आगे भी इसका उपयोग नहीं करेंगे। कोई कहेगा तो भी नहीं करेंगे, हमारे को जरूरत भी लगेगी तो भी नहीं करेंगे, इन वस्तुओं का उपयोग नहीं करेंगे। ये त्याग हो गया। और ऐसा संकल्प ले लिया तो फिर क्या होगा? ऐसा संकल्प ले लिया तो फिर ब्याज दर तुम्हारी बढ़ जाएगी। हाँ, तुम्हारी पूंजी बढ़ने लगेगी। इसलिए वस्तु का उपयोग करो या ना करो ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है। आपने वस्तु के त्याग का संकल्प ले लिया है तो यह ज्यादा महत्वपूर्ण है। त्याग का महत्व है भैया, चाहे छोटी वस्तु छोड़ो चाहे बड़ी वस्तु छोड़ो। हम तो यहां तक कहते हैं कि अरे वहीं से छोड़ना शुरू करो जिसका उपयोग नहीं करते। जिस वस्तु का तुम उपयोग नहीं करते हो वहीं से त्याग शुरू करो। आपको त्याग का संस्कार तो आएगा और धीरे धीरे फिर उस वस्तु का भी त्याग कर दोगे जिसकी आवश्यकता पड़ती है उस पर भी नियंत्रण करोगे। उपवास नहीं कर सकते मत करो, एकासन नहीं कर सकते मत करो। भोजन कर लिया तुमने, हाँ भोजन कर लिया, अच्छे से कर लिया, हो अच्छे से कर लिया, अपने अनुकूल हो गया, हो गया। अब तीन घंटे का त्याग कर दो, दो घंटे का त्याग कर दो। नहीं नहीं हम नहीं कर, अरे अब भी तो भरपेट भोजन कर लिया, मन माफिक भोजन कर लिया, अब दो तीन घंटे नहीं चल सकता क्या? है बोलो ना, है सही बात है कि नहीं है? अब नहीं नहीं हम नहीं करते, अरे भाई मन की दृढ़ता से संकल्प पल जाते हैं। और मन कमजोर रहो तो अब भी भोजन करके उठे हो, भरा पेट है, बाजार में कोई नया पुराना दोस्त मिल गया, भैया बहुत दिन बाद मिले, आओ चाय पानी नाश्ता कर लो। नहीं नहीं हम तो अब भी भर पेट बढ़िया सब अच्छे करके आ रहे, अरे कर तो लो, फिर खाने बैठ गए। अब बताओ ये क्या है, ये क्या है? संकल्प होता तो त्याग, जरूरत ही नहीं, और संकल्प नहीं है तो जरूरत नहीं तो भी खाने पीने बैठ गए। ऐसे ही अभक्ष्य वस्तुओं में जिस चीज का उपयोग नहीं करते, शराब नहीं पीते हो, अभी नहीं पीते हैं, आगे भी नहीं पिएंगे, संकल्प पूर्वक हमारा त्याग। अब चाहे कुछ भी हो जाए, अरे पानी का त्याग करा रहे हो तो तुम जीने मरने की बात सोचो, शराब का कोई त्याग कर दे तो जीने मरने की बात होगी क्या? पीने वाला फिर मरने की सोचे, पीने वाला भले ही मरने की सोचे, शराब का त्याग करने वाले को क्या कारण है? हैं? उसको दूध मिल रहा, पानी मिल रहा, सब्जी मिल रही, फल मिल रहे, खत्म काम। शराब है, शहद है, अब शहद ऐसे थोड़ी मिलती है, हैं? कहाँ से मिलती शहद?
मधुमक्खी।
अरे मधुमक्खियां अनगिन, गिनती नहीं कर सकते। उड़ने वाली तो दिखती हैं, जो उड़ नहीं पा रही, जो उनके अंदर बिलों में भरी हैं, किलबिल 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 इतने जीव कर रहे हैं, अनंता अनंत। वो सारे के सारे जीव वहीं जन्म ले रहे, वहीं पर मरण कर रहे, ये हो रहा वो हो रहा, और आदमी उस शहद को पाने के लिए छत्ते जला देते हैं या मक्खियों को उड़ाते हैं, फिर उनका रस निकालते हैं। कितने जीव, असंख्यातों जीव उसमें मरते रहते हैं, उस शहद का उपयोग करते हैं। भैया शहद का उपयोग मत करो, अगर दवाई में कुछ लेना है तो शक्कर की चाशनी बना लो, और क्या, शक्कर की चाशनी बना के ले लो, फायदा हो जाएगा, सब ठीक हो जाए, जीव दया से अपने आप तुमको फायदा हो जाएगा। ऐसे ये शहद, शराब, मांस जीवों को मारना पड़ता है, जीवों की हिंसा करना पड़ती है, कोई भी जीव मरना नहीं चाहता है, और ऐसे जीवों को मार करके जो किया जाता, साक्षात जीवों को मारना तो बहुत बड़ा पाप है, अगर उनका आकार प्रकार बना करके भी किसी ने हिंसा की, जीव का आकार बना करके भी, लकड़ी का, आटे का या फलों सब्जियों में आकार बना करके भी अगर तुमने हिंसा की तो तुमको महापाप। आटे के मुर्गे की कहानी जानते हो? कितना बड़ा पाप, कितना बड़ा दोष लगता है। अब आजकल देखो ऐसी मिठाइयाँ बनने लगी हैं, उनमें आकार वही बना देते हैं, जीवों के आकार बना देते हैं, कोई मछली बना देते हैं, कोई और बना देते, मेंढक बना देते हैं। है मिठाई पर आकार उनने जीवों का बना दिया। अब बच्चे या ना समझ लो क्या है, अब वो खा तो रहे मिठाई, लेकिन आकार क्या दिख रहा, हैं, गड़िया घुल्ला बनते थे पुराने समय, हैं, गड़िया घुल्ला मेलों में बिकते थे, शक्कर के गड़िया घुल्ला। अब उसमें क्या है, शक्कर के कहीं ये बना रहे, कहीं वो बना रहे, बैल बना दिया, गाय बना दी, शक्कर के घोड़ा बना दिया। अब खा तो रहे हो शक्कर, लेकिन आकार क्या है? ऐसी कई मिठाइयाँ, कई चीजें बाजार में बन रही हैं जिनमें आकार जीव जंतुओं का है, और उन जीव जंतुओं के आकार को यदि तुमने खाया तो मन तुम्हारा क्या होता है? बच्चे देखो अब ए, मोबाइल पर अपने कोई ना कोई गेम खेलते रहते हैं। अब आतंकवादी किसी को बना दिया, अब मार रहे हैं, फिर इसको प्लान को उड़ा दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। मतलब हिंसा की भावना, मारो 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 मारो। तुम खेल खेल रहे हो लेकिन तुम्हारे खेल में मारने का भाव आ रहा है, हिंसा का भाव आ रहा है। ये संस्कार भी ठीक नहीं है। क्या किसी को मारने का संस्कार ठीक नहीं? फ्री फायर क्या कहते हैं? फ्री फायर यही है ना, फ्री फायर ही नाम है ना। अब बताओ, फ्री फायर ऐसे ऐसे हैं, मारो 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 मारो। अरे क्या है भैया, क्या मारो? पुतले जलाते हैं, क्या जलाते हैं? पुतले जलाते हैं। अब पुतले जलाने में भावना तुम्हारी विरोध की भले हो, विरोध प्रकट करने की, लेकिन आकार बना करके जलाया तो उसके उसके जलाने का दोष तो भाव तो किया तुमने। उस आदमी को तो तुमने भाव से मार दिया, वो मरे मरा हो या ना हो। जो विरोध स्वरूप पुतले दहन होते हैं, अब सही का आदमी नहीं मार पा रहे तुम, तो उसके पुतला बना करके मार रहे। बताओ, सही का मारे तो सजा हो जाए, अब पुतले को जलाएं तो कुछ नहीं है। लेकिन भावों में तो दोष है ही। धर्म तो कहता है कि ऐसे भाव भी नहीं करना जिसमें किसी जीव को जलाने मारने की बात हो, आदि आदि। इस तरह से खान पान से लेकर के उठने बैठने में, रहन सहन में जहां भी हिंसा का भाव आता है वो अधर्म है, हमारे लिए ठीक नहीं है। जुआ खेलना, अब जुआ खेलना लगे हैं, बैठे हैं, ताश पत्ती लिए हैं, इनका हमारे पास आए, हमारा उनके पास जाए, ये जा रहा वो जा रहा, और जो पूरा का पूरा अपना पैसा गमा देता है उसके परिणाम देखो कैसे होते हैं। और परिवार में आजीविका हो या ना हो, पैसा हो या ना हो, जुआ की लत लग गई तो घर से खींच खींच करके जो भी मिलता है, अरे छोटी मोटी सोने चांदी की सामग्री भी रखी रहती है, निकालता है, बेच देता है, और जुआ के लोभ में लगा रहता है। लोभ में जुआ खेलता रहता है और पाप में सब चला जाता है, बचता ही नहीं है।
इस तरह से जुआ, मांस, मद, वेश्यागमन, वेश्याओं का कोई धर्म थोड़ी है, पैसा के लिए रहती हैं। ऐसे वेश्याओं के पास जाना, कई प्रकार की बीमारियां हो जाती हैं, हैं बीमारियों से ग्रसित होते। शिकार, जंगलों में जानवरों के पीछे लगना, उनको दौड़ाना, उनके लिए घायल करना, मारना आदि आदि। मनोरंजन के लिए खेल प्रदर्शन होते हैं, उनमें जीवों की हिंसा होती है, जीवघात होता है। सब शिकार, चोरी। अब चोरी, दूसरे ने मेहनत करके इकट्ठा करके रखा, भैया साहब चले, रास्ता रास्ता निकाला और बस्ता बांधा और बाहर हो गए। चोरी, परस्त्री सेवन, ये सात महापाप रूप व्यसन हैं। व्यसन जो कष्ट देते हैं, कल्याण के मार्ग से भटकाते हैं। बुद्धिमान पुरुष को इन सब का त्याग करना चाहिए। बुद्धिमान व्यक्ति कौन है? जो व्यसनों से दूर होता है। अरे बड़े बड़े राजा भी व्यसनों में लग जाते तो पांडव जुआ खेले, परेशानी सबके सामने है। हैं? अनेक अनेक कथाएं आती हैं। एक एक व्यसन में अगर कोई लग गया, कोई शिकार में, कोई मांस में, कोई इसमें, कोई उसमें, कोई जुआ में, सब परिवार बर्बाद होता है, परेशानियों पर परेशानी आती हैं। इस तरह से इन सब के त्याग होना चाहिए। दोहा देखो, मिलान करो सभी जन और पढ़े मिल करके। मद्य मांस आदिक व्यसन के जो भेद हैं सात, यदि न त्यागे तो प्रभो मिथ्या हो मम पाप। मद्य मांस आदिक व्यसन के जो भेद हैं सात, यदि न त्यागे तो प्रभो मिथ्या हो मम पाप। अगर इन सब व्यसनों का त्याग नहीं कर पाए हों तो भगवान वह मेरे सारे पाप मिथ्या होबे, मिथ्या होबे, मिथ्या होबे। और भावना भाता है, आलोचना पाठ के रूप में भावना भाता है। क्या भावना भाता है? कि मैं सन्मार्ग में निरंतर लगा रहूं, सन्मार्ग में निरंतर लगा रहूं, अहिंसा का, न्याय नीति का मार्ग मुझे निरंतर मिलता रहे, ऐसी भावना भाता है। अच्छे कार्यों को करता है, अच्छे कार्य करने वालों को प्रोत्साहित करता है, जीवों पर दया करता है, अहिंसा का पालन करता है, खान पान में शुद्धि रखता है, आचार विचार में प्रामाणिकता और पवित्रता रखता है। ये सब एक बहुत अच्छे गृहस्थ को सदगृहस्थ बनाने के माध्यम है। इसमें जैन अजैन का कोई भेद नहीं है।
ये तो बुराइयां हैं, बुराई जिसके साथ लगेंगी उसको परेशानी खड़ी होगी, और बुराइयों से जो बचेगा उसका जीवन भला होगा। बुराइयों से बचना है और अच्छाइयों से अपने जीवन को जोड़ना है। यही धर्म का मार्ग और कल्याण का मार्ग है। और ऐसे ही कल्याण के मार्ग को पाने के लिए कल्याण आलोचना लिखी गई है, जिसका आप सभी जन स्वाध्याय कर रहे हो। आपका स्वाध्याय निरंतर ऐसे ही बढ़ते रहे और कल्याण के मार्ग को पाने के लिए आप अपनी आत्मा की आलोचना निरंतर करते रहो। इसी शुभ भावना से विराम देता हूँ।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री सुरेंद्र कुमार मोदी, श्रीमती सुधा मोदी, पुत्र एवं पुत्रवधू श्री सुदीप कुमार मोदी, श्रीमती हेमा मोदी, भाई एवं भाभी श्री राकेश कुमार मोदी, श्रीमती कीर्ति मोदी, श्री सतीश कुमार मोदी, श्रीमती सरिता मोदी, भतीजा एवं भतीजी प्रियंक मोदी, सची मोदी, सम्यक मोदी, श्रेया अनिका, अव्यय, अव्यान मोदी एवं समस्त मोदी परिवार, Katni, Madhya Pradesh. Firm Surendra stationery mart, Katni, Madhya Pradesh. Modi enterprises, Katni, Madhya Pradesh.